पीला झंडा लगाए हैं, लाल टोपी नहीं है, करवट मारेंगे का?
हम नहीं मारेंगे। नाम अखिलेश यादव है।
आपका?
हाँ।
अरे हम गलत आदमी से टकरा गए।
गलत आदमी टकराए गए।
नमस्कार, हम इस समय मौजूद हैं मधुबन में और हमारे साथ समाजवादी पार्टी के पदाधिकारी हैं। आपको बता दूं कि यहाँ पे आज सभा थी, विशाल जनसभा थी समाजवादी पार्टी की तरफ से। उमेश चंद्र पांडे जी को यहाँ पे टिकट मिला हुआ है और सभा को संबोधित करने आए थे संजय चौहान जी थे, ओम प्रकाश राजभर जी थे, दिग्गज नेता ओम प्रकाश राजभर जी थे। अभी कुछ देर पहले सभा को संबोधित करके वो जा चुके हैं। बट हम बात करेंगे यहाँ पे जो मधुबन विधानसभा के आ, कुछ पदाधिकारी हैं, हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि मधुबन विधानसभा में क्या चल रहा है और क्या रणनीति है इनके पास। सबसे पहले तो सर यूपी टॉप न्यूज में आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिन पे समाजवादी पार्टी मधुबन विधानसभा में चुनाव लड़ रही है?
देखिए, मैं सदस्य जिला पंचायत हूँ, कल्पनाथ यादव मेरा नाम है। आपको बता देना चाहता कि आज पूरे उत्तर प्रदेश में माननीय अखिलेश यादव की जो नीति रही है, एक बार जनता ने उत्तर प्रदेश में आशीर्वाद दिया था तो अपने शासनकाल में, अपने कार्यकाल में उन्होंने अभूतपूर्व कार्य किया। पूरे प्रदेश में चौतरफा विकास करने का काम किया था। यदि पश्चिम में आगरा एक्सप्रेसवे बना तो पूर्व में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बनवाने का काम उन्होंने किया था। यदि छोटे बड़े पुल पुलिया का निर्माण पश्चिम में हुआ था तो पूर्व में भी छोटे बड़े पुलिया का निर्माण हुआ था। गंगा बली जो बलिया में गंगा नदी है उस पर पुल बनवाने का काम किया। और इस विधानसभा में पूर्व की सरकार की देन है कि वहाँ बरहज का पुल बन रहा है और नौजवान बिल्कुल हमारे उत्तर प्रदेश के नौजवान तैयार हैं और मुझे विश्वास है पूरा कि ये नौजवान अखिलेश यादव पर विश्वास कर रहा है और उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है।
मधुबन की बात कर लें, यहाँ पे अंदरूनी देखे गए थे जिस तरह से विरोध हुआ था टिकट कटने के बाद, सुधाकर सिंह को टिकट मिला, उन्होंने भी तो मंच से अनाउंसमेंट किया कि जो दूसरे दल से आए उनको हरा के भेजना है। और जो अंदरूनी अंदरूनी जो ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि जो विरोध चल रहा है समाजवादी पार्टी में, उससे कैसे निजात मिलेगा पार्टी को?
नहीं नहीं, ये सूचना जो है आपको गलत मिली है। हमारे यहाँ समाजवादी पार्टी का आज कार्यक्रम रहा, माननीय ओम प्रकाश राजभर जी मुख्य अतिथि थे। आज कार्यक्रम से भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि विधानसभा के मांगने वाले जितने भी उम्मीदवार थे सब मंच पर बैठे थे और सारे लोग गाँव गाँव लगे हुए हैं। सारे लोग चल करके, चाहे सुभाषपा के कार्यकर्ता हो, चाहे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हो, चाहे जनवादी पार्टी के कार्यकर्ता हो, सारे मिलकर के माननीय अखिलेश यादव, ओम प्रकाश राजभर जी जिंदाबाद करके वोट लेने का काम कर रहे हैं। और पूरे विधानसभा मधुबन में मुझे विश्वास है, पूरे विधानसभा मधुबन में तीस हज़ार से ऊपर से माननीय उमेश चंद्र पांडे जीतने वाले हैं।
मधुबन की बात करें, समाजवादी पार्टी की बात हम जरूर करेंगे। पिछले दो दशक हो गए हैं, ढाई दशक हो गए हैं, समाजवादी पार्टी का खाता नहीं खुला है, तो इस बार की क्या रणनीति है समाजवादी पार्टी के साथ?
देखिए, मेरा नाम वीरेंद्र कुमार भारती है, मैं बाबा साहब अम्बेडकर वाहिनी जिला का जिलाध्यक्ष हूँ। आपको मैं बताना चाहता हूँ भाई साहब कि आज जो है प्रदेश की जनता, ये पहली दफ़ा हो रहा है जो सरकार के खिलाफ आकर और वोट करने जा रही है, वो खुद लड़ रही है। यहाँ नेता तो कम लड़ रहे हैं, लेकिन यहाँ जनता चुनाव लड़ रही है और बदलाव चाहती है। इसलिए कि 2017 में जो सपने दिखाए गए थे, चाहे वो 15 लाख का वादा किया गया था, चाहे दो करोड़ नौकरी का रहा हो, बेरोजगारों का मामला रहा है, करप्शन का मामला आ रहा हो, बच्चों को ये भविष्य का सवाल रहा हो, इतना सपना दिखाया गया कि ये पूरा नहीं हुआ और सब लोग ठगे गए हैं। इसलिए अब सीधे सीधे जनता चुनाव लड़ रही है, जनता बदलाव कर रही है। इसलिए हमारा समाजवादी पार्टी पूरे प्रदेश में, उसमें मधुबन भी, सारा प्रदेश हम लोग जीतने जा रहे हैं और पूर्ण बहुमत सरकार बनाने जा रहे हैं।
मधुबन की बात कर लें, यहाँ पे बहुत समस्या रही है, सरकारें किसी की भी रही हो, कटान वाली समस्या ले लें, रोड वाली समस्या ले लें, बाढ़ वाली समस्या ले लें, इस बार का क्या प्लान है?
इस बार मैं राजेश यादव जिला पंचायत सदस्य हूँ और मैं आपको इस माध्यम से, न्यूज़ के माध्यम से यह बताना चाहता हूँ कि इस बार उत्तर प्रदेश में आप जानते भी हैं कि जिस ओर जमानी जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है। तो उत्तर प्रदेश के नौजवान जात पात का भेदभाव किए बिना एक मंच से, एक मंच से वो सब समाजवादी मंच के साथ है और उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही
योगी बाबा तो कह रहे हैं बुलडोजर रिपेयर के लिए जा चुके हो, लाल टोपी लगा के जो गुंडे घूम रहे हैं इनका इलाज होगा।
है। वो बौरा गए हैं जोगी बाबा जी, अब बौरा गए हैं। जब सत्ता हाथ से जाने लगती है तो लोग पगलाने लगते हैं, तो वो पगला गए हैं।
माफियाओं पे, माफियाओं पे बुलडोजर पे बुलडोजर चलाया जा रहा है, कितना टूटा है अंदर से समाजवादी पार्टी।
ये समाजवादी टूटी नहीं, समाजवादी पार्टी आने वाले समय जुट चुकी है और इतनी तेज साइकिल, इतनी तेज साइकिल चलेगी, हम लोग तीन सौ प्लस के साथ सरकार बनाएंगे अपनी, बहुत तेज साइकिल चलेगी।
तो मधुबन में तो रास्ते बहुत खराब हैं, पंचर ना हो जाए।
तो हमारी सरकार आएगी तो उसको सही कर देगी रास्ते को। और भारतीय जनता पार्टी की सीट 100 किलोमीटर पर एक निकलेगी, बहुजन समाज पार्टी की सीट 200 किलोमीटर पर निकलेगी और कांग्रेस की सीट 300 किलोमीटर पर निकलेगी और बाकी में हमारी समाजवादी सरकार है, समाजवादी की सीट निकलेगी। हाँ।
देखा जा रहा है स्थिति समाजवादी पार्टी की बहुत खराब हो रही है, कैसे निपटेंगे आप लोग?
कहाँ खराब हो रही है सर?
अरे बुलडोजर उधर रिपेयर के लिए जा चुके हैं, दस तारीख के बाद चलना शुरू हो जाएंगे।
अरे तो बुलडोजर चला गया, नौजवान किसान उनको खेदने के लिए तैयार है, ढाल उलाटने के लिए।
अरे किसानों की तो आय बढ़ा दी है ना, दोगुना कर
कहाँ दोगुना कर दिया? आप किसानों की आय दुगुना करने के लिए नौजवानों को दो करोड़ रोजगार दे रहे थे, किसानों को आप लालच दिए थे कि पंद्रह हर के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया जाएगा और पाँच साल सब लोग उसी पंद्रह लाख का इंतजार कर रहे हैं। किसान अपनी दोनी आय जो रहा है, जो हमारे नौ और जो जो आपका नौजवान था, दो करोड़ रोजगार के लिए उनको वोट दिया था, बहुमत की सरकार बनाया नौजवानों ने, और दो करोड़ रोजगार कहाँ बताइए आप।
नहीं, वो तो बोला गया जुमला था। देवरांचल की बात कर लें, मधुबन की बात करें, देवरांचल की समाजवादी पार्टी बहुत दिनों से चुनाव तो लड़ रही है, यहाँ पे कोई जीत नहीं रहा है। इस बार का क्या रणनीति बनाए हैं आप लोग?
देवरांचल में समस्या तो बहुत विकट है और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि मधुबन विधानसभा तीन सौ तिरपन से हम लोग पे एक बहुत बड़ा कलंक लगा जो कि हम लोग 20-22 सालों से विधायक नहीं दे पाए, इस बार हम लोग विधायक दें। हमारे उमेश चंद्र पांडे को हम लोग लखनऊ विधानसभा भेजें, इसी कोशिश में लगे हैं और सारे दल के और सारे जो भी कर्मठ लोग हैं ईमानदारी से वो काम कर रहे हैं। हमारे सभी यूथ से लेके हमारे संगठन के और सभी लोग लगे हुए हैं कि उमेश पांडे जी को हम लोग विधायक बनाएं।
माफियाओं पे लगातार बुलडोजर चल रहा है, कैसे निपटेंगे यहाँ पे समाजवादी पार्टी वाले?
अब तो अब तो निपटने का समय आ गया है। मधुबन तीन सौ तिरपन से हमारे उमेश चंद्र पांडे जी पचास हजार वोटों से आज विजय आज आपको लगा होगा पाती मैदान में कि जन सैलाब उमड़ा है। ओम प्रकाश राजभर ये मुख्य अतिथि थे और जिस दिन उमेश चंद्र पांडे विधायक हो जाएंगे उस दिन हमारे प्रदेश के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री होंगे, उल्टा बुलडोजर चलेगा। अब पहला बुलडोजर गोरखपुर गोरखनाथ मंदिर पर चलेगा। जय जय अखिलेश, जय समाजवाद।
अरे काहे गिराना चाहते हैं? अरे का कह रहे हैं आप?
जैसे माफिया सबसे एक नंबर पर देखा जाए तो माफिया योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं।
आइए युवा भी हैं, इनसे भी बातें करें। इस बार युवाओं का क्या है मुद्दा चुनाव में?
अखिलेश यादव का सरकार बनाने जा रहे हैं हम लोग इस बार।
अरे तो मुद्दा नहीं है, ये तो सरकार बनाने जा रहे हैं।
रोज रोज़गार है।
आप लोग मुद्दा का मांग रहे हैं, का मांग कर रहे हैं?
रोज रोज़गार है, रोज़गार चाहिए, नौकरी चाहिए। हम लोगों के कुछ रोज़गार नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। हम हम लोग रोड पे आ गए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। इसलिए हम लोग
तो इस बार का का है मंदिर मस्जिद में का आपत्ति है? बंद तो रहा है।
मंदिर मंदिर मस्जिद से रोज़गार नहीं ना होगा। मंदिर।
एक एक करके पूछ रहे हैं हम आपसे यहाँ। हाँ बतिया लेते हैं पहले आप ही से। क्या लगता है ये पीला झंडा लगाए हैं? सुनिए सुनिए,
की सरकार बनेगी और जो ये राम मंदिर बनाए थे, अखिलेश यादव की सरकार बनेगी तो कृष्ण मंदिर बनेगी
मतलब मंदिर में मंदिर रहेगा और कुछ ना बने।
और मंदिर रहेगा, अब पूरा विकास होगा।
मैंने ये राम मंदिर बनवा दिया, आप कृष्ण बनवाएंगे, कोई परशुराम का बनवाए।
नहीं नहीं हम नहीं नहीं ये नहीं कहने का नहीं, हम कहने का तात्पर्य ये शब्द है कि अखिलेश यादव व्यवस्था देंगे पढ़ाई, हम लोग डिप्लोमा किए हैं, हम लोग का वो भी व्यवस्था देंगे।
स्कूल स्कूल की भी बात होगी। अरे आप डिप्लोमा, अच्छा आप ही डिप्लोमा वाले थे। ओम प्रकाश के जाके क्या कह रहे थे आप?
हाँ
डिप्लोमा किए हैं, क्या लगता है?
हैं? अरे सरकार बनेगी, देंगे।
तो बड़ा पहुँच के कह रहे थे कि हम डिप्लोमा किए हैं, बहुत लोग किए हैं पहुँच नहीं रहे हैं। बहुत उत्सुकता है अंदर से कि नौकरी मिले।
अरे इसमें आप इसमें कह रहे हैं, हैं?
और भी का माहौल है मधुबन में?
बस बढ़िया है, सब बढ़िया है, सब बढ़िया है। एगो बात बताएं, अहिरे के लइका अहिरे में जाए कब भी तो के कहना में जोन बतिया कही तन खुल के कही, ठीक ना? तो अहिरे के वोट अहिरे में जइबे करी, चाहे तो केहनो सरकार रहे।
अहिरे का मतलब तुम्हारी कहने का मतलब कि अहिरे के बस अहिरे का चाहिए और केहू का ना चाहिए।
हाँ हाँ ना चाहे चाहे ना चाहे ओकर बात नहीं के, मगर हम जानते बड़े के भाई नहीं वोट दे तब वो कहीं का नाम है कि मगर अहिरे के वोट दे तो वो कहबे करी सब। तो उहे बतिया बा कि हम अहिर बानी, अहिरे के देबे करब।
अरे भाई हम लोग को पढ़ाई व्यवस्था
सरकार मन के बने अहिरे में जाए।
मतलब अहिरा अहिरे में जाई,
पढ़ाई की व्यवस्था चाहिए, जो अखिलेश वही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता है।
तू कहाँ चली अइला? ए उम्र में तोहके तो कहीं और रहे के चाहिए, स्कूले में। तू यहाँ रैली में का करत हो?
छुट्टी रहली आय।
छुट्टी रहली? अच्छा शिवरात्रि का तो मेला अइल कि रैली?
हाँ। रैली देखे आइल रहनी।
रैली नहीं ठीक है, एकदम गमछा उमछा लगा ले बड़ा।
हाँ।
आपका का टोपी अब तो नेताजी निकल गए, टोपी कब निकलेगी?
अरे नेताजी निकले हैं ना, अभी जिस दिन सरकार हम लोग की बनेगी, जिस दिन हम लोग की सरकार बनेगी, अखिलेश भैया बैठेंगे, उस दिन देख लीजिएगा जनता का माहौल।
हम्म, क्या देखेंगे?
अरे उस दिन सब बेरोजगारों, जितने बेरोजगार हैं, अरे धमकी नहीं दे रहे हैं भैया आपको, धमकी नहीं दे रहे हैं।
धमकी दे, धमकी दे रहे हैं कि बता रहे हैं?
जितने बेरोजगार दोस्तों सब घूम रहे हैं उनको सबको नौकरियां मिलेगी। अरे यो, योगी जी के पाँच किलो
का माहौल है मधुबन में?
मधुबन में
राशन से थोड़े हो जाएगा, योगी जी के पाँच किलो राशन से थोड़े हो जाएगा।
हैं?
हम लोग योगी जी ने कहा है कि गरीबों को पाँच किलो राशन दिए, दस किलो साग चढ़ रहे हैं खेत में, क्या मिला जनता को? कुछ नहीं मिलेगा। इनके बोलबाला गायब हो गई।
का माहौल है मधुबन में?
मधुबन में इस समय बहुत बढ़िया माहौल है।
केकरी पक्ष में बा?
उमेश पांडे हम्म हाँ लगा था इस बार
हम्म लगत बा। तो तमाम लोगों की राय है, तमाम लोगों की बातें हैं। हम
इस बार पूर्वांचल से मोदी और योगी का खदेड़ा होगा।
हम्म
हाँ हम क्षेत्र पंचायत सदस्य हूँ ग्राम सभा हरियाणा से फतेहपुर मधुबन ब्लॉक से।
कहाँ से? अच्छा हरियाणा से। तो इस बार खदेड़ा होगा।
हाँ इस बार खदेड़ा होगा।
तमाम लोगों की राय है, तमाम लोगों की बातें हैं, पर देखना यह है और हमारे साथ जुड़ी हैं, हम आपसे ज़रूर बतियाएंगे, क्योंकि अगर आपसे नहीं बतियाएंगे तो नाइंसाफ़ी होगी। क्या लगता है इस बार महिलाओं का मुद्दा क्या है चुनाव में?
महिलाओं का मुद्दा यह है, हम लोग को विकास चाहिए, हम लोग का हर सामान सस्ता चाहिए। बहुत महंगाई हो गई है। हम महिला फ्री में राशन कर रहे हैं, फ्री में राशन हमको हमको मोदी जी दे रहे हैं, योगी जी, तो पाँच सौ साठ भी चरवा रहे हैं खेत में। बच्चों जो पढ़े लिखे हैं उन लोग को नौकरी चाहिए। बच्चे की माँ इसलिए वोट दे रही है, बच्चे शिक्षा और विकास चाहिए। हाँ, विकास पे वोट मिल रहा है।
तो विकास तो योगी मोदी कर ही रहे हैं ना, अब क्या चाहिए? वो तो सबका साथ सबका विकास कह रहे हैं।
और नहीं, ये, ये तो हमारे अखिलेश भैया के सरकार में जो है, मुलायम सिंह यादव जी के सरकार में जितना महंगाई नहीं थी उतना महंगाई इनके सरकार में हुआ है। इसी वजह से महिलाएं पीड़ित हैं। और सपा सरकार 10 मार्च को आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे अखिलेश भैया के समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी। महिलाओं का जोश आ गया है अंदर, जो महिलाएं चाहेंगी हरा सकती हैं, जो महिला चाहेंगी जिता सकती है। अब की अब की बार हमारा अखिलेश भैया की सरकार।
तो ये महिलाएं थी और जिस तरह से बता रहे हैं कि अब की बार अखिलेश सरकार, अब देखना यह है कि जिस तरह से भीड़ लगी थी, अब ये भीड़ वोट में भी कन्वर्ट हो पाती है और सरकार बन पाती है।